श्री अरुन जेटली जी की आदमकत प्रतिमा का अनावरण होने जा रहा है जब स्री रोहन जेटली का मुझे फोन आया कुछ दिन पहले कि आप आ सकते हो कारेक्रम में तब मेरा हा बोलना तो बड़ा स्वभाविक था क्योंकि अरुन जी की प्रतिमा का अनावरण था एक सण मेरे मन में विचारा आया कि क्या क्रिसिक क्रिकेटर से नहीं कराना चाहिए सवरव आने वाले थे गंभीर भी है फिर मैं अपने आपको रोक नहीं पाया मुझे भी मोह हो गया कि अरुन जी की प्रतिमा का अनावरण है तो यह मोका मुझे ही लेना चाहिए इसके लिए मैंने तत्काल हाव हो जाए आप सब अरुन जी को बहुत नद्लीक से जानते हैं ऐसे ही लोग यह छोटे से फंक्सन में उपस्तित हैं काभी न कभी अरुन जी से किसों किसी प्रकार से संपर्क रहा गहरा संबंग रहा एक बहुक्षा के प्रतिमा का धनी यह व्यक्ति इस्पॉर्समेंड-श्पिरीट के लिए राजनितिक शेत्रा के अंदर जाना जयता था पर कई सारे खेट्रों के अंदर एक साथ योगदान करना अपने आपको पिछे रखकर कामों को आगे बढ़ाते रहना और कभी भी प्रसिद्धी की परवा करे बगर काम को अंजाम तक लेजे ना कि एक मात्र उदेश थे अहर्निश्ट परिश्रम करना थे यह रोम जी की खास्यत थे राधनितिक शेत्र के दा अंदर दो कॉलेज काल से ही जब देश के लोगतंत्र पर बहुत गहरा कुठरागात हुआ स्रीमती गांडी ने अपातका घोसित कर दिया इंवजन्सी लाग दी तब युवा अवस्ता में दिली इंविशिटी के प्रेसिडेंटे नाते 19 साल तक जैल में 19 महने तक जैल में रहकर पूरा पूर जोर विरोद यह लोगतंत्र पर जो हमला हुआ इसका किया हुआ हुआ ह जो विदाइफी परिशत के कारेक्रता एनाते उनका राधनितिक जीवन सुरूआ है देश के वीत मंत्री बने कौमर्स मिनिस्टर बने कानून मंत्री भी रहे रक्सा मंत्री भी रहे जहां जहां पार्टी ने और नेत्रुतर ने उनको जिम्मेदारी दी वो बहुत अब वी उनने निपाई तो मैं गुजराद से आता हूं गुजराद से अरून जी का बहुत धहरा रिश्ता रहां सालों तक उन्होंने गुजराद का प्रतिनी दित्वत संसत के अंदर किया जब भी गुजराद में चुनाव होते थे महिना अडेड महिना आरून जी वहां रहना मिरंतर करते हैं और गुजराद के चुनाव की रननिती को बनाने के लिए गुजराद के टीम को तैयार करने के लिए हमेशा सबको साथ में लेकर चलने का उनका जो सबाव था इससे गुजराद बिज़ेपी को तो बहुत भाईदा होता था रादनितिक शेत्र में जब विपक्स में भी रहे विपक्स के नेता रहे और वो दस साल जो सब्ता में थे उनको निंद न दे लेने दे इस प्रकार के विपक्स के नेता का कर्थू तो उन्होंने निभाया कोई भी चीज हो अपनी तर्कबद्ध दलिलों के साथ सदन के पटल पर रखना सदन की गरिमा को जरा भी नीचे घिराए बगर आकरमक्ता से बात को रखना और सालिंता को भी बनाये रखना मैं मानता हूँ बड़ी कला है सिवधास तर्फिन को आज भी उनके कोई भी बासन को उठा लीजी, कोई ये नहीं कह सकता कि उन्होंने सदन की घरिमा को कभी ही भी कहीं भी किसे की एग्रेशन के मौके पर भी तोड़ा है परन्तु जन्ता की जो आवाद की जो गलत था उसको मुखर कर रखने बेवी एक इंच भी पीछे नहीं हटे और मैं मानता हूँ वो दस साल भारतिय संसत की इत्यास के विपक्स के पर्फॉमस के जो दस साल थे इसका ही नतीजा है कि आज जन्ता सही फैसला लेकर 2014 में स्री नरेंडर मौली जी को भारतिय जन्ता पार्टी की पूर बहुमत की सरकार बनाने की जो नका दिया एक अस्तिल जाके यूग से देश बहार आया मिली जुली सरकार है ना सरकार की नित्यांता होती थी ना नीता को स्वतंत्रता होती थी यूग से बहार आया देश इसमें अरुम जी का बहुत बड़ा योगदान था मूधी जी के अनन्य साथी रहें गहरी दोस्ती रही अर जब मूधी जी प्रद्यान दने तब सबसे महतो पून मंत्राल रोकवा अंहोंने नित्रू तो किया और बहुत अच्छी तरीके से मित्रू तो किया भारत के अंदर जो आर्ठीक सुधार की नित्य तेज जी वरूम जी के समय में ही रिफोंग्स को आके बढ़ाने का काम अरूम जी ने किया जिसको देश सद्यों तक याद रहेगा जहां दर क्रिकेट का सवाल है भारतिय क्रिकेट में दो महत्वपूर गटना है जिसने भारतिय क्रिकेट को नहीं दिशा दी एक तो मैच के राइट्स बीचने का जब फैसला किया गया वहां से भारतिय क्रिकेट को एक बहुत बड़ा आगे बढ़ने का मौका भिला है और दूसरा आईपियल है आईपियल जब बनाया है तो मेरे जैसे कई लोगों के मन में हम तो दूर से देखते थे हैं उसक्त मेरा गुजार क्रिकेट एसोसेशन से भी संबन नहीं था दूर से दिखते थे बहुत सारे सवाल मन में उठते थे कि रेगुलर में चोका क्या होगा टैंटेबल कैसे बनेंगे लिगल फ्रेमवर्क कैसे होगा अलग-अलग देशों के खिलारी खेलेंगे तो देश भक्ती की भावना के बगर विवर्शिप जूरेगी या नहीं जूरेगी देश सारे सवाल मन में उठते थे क्रिकेट प्रे मैरून जी से चिंता से कई बार बात करता था मगर हर सवाल का सटिक जवाब उनके मन में होता था एक शन भी रुके बगर तुरंग क्याता है नहीं नहीं अमित ऐसा नहीं होगा ऐसा होगा और कन्फीजन के बगर उन्होंने परदे के पीछे रेकर आरपील का एक मजबूत खाका बनाया इसको लीगल आधार भी प्रदान किया और जो शुरुवात में थोड़े बहुत प्रस्णव हुए उसमें भी उनकी ही नित्रुतोत में बनी हुई कमिटी ने इसको निरस्तिय निराकरण किया और आईपियल पट्री पर जड़ चुकी है और देज भर के हजारो युवा क्रिकेटर को क्रिकेट को केरियर यह नाते अपनाने में आज जला भी जी जटने यह जमना था जब बचा क्रिकेट खिलने जदा था माबाप कहते थे पड़ाही रिखाई कौन करे क्रिकेट खिलना को केरियर नहीं होती थी और आज मुझे आनन्द है कि आज हमारे देश में हजारो युवा क्रिकेटर इस रास्ते पर चट बड़े होंगे प्रेटफॉर्म मिला है इनको एक मौका मिला है और अपने जीवन को आगे बढ़ा रहे हैं और क्रिकेट को भारत म इस पर उनकी आदम की प्रतीमा का अनावरन होने जा रहा है अरून जी आयू में मुझे से बड़े थी मगर मेरे जीवन में जब संकट आया तब बहुत सारे लोगों ने मुझे बड़त की मैं ना नहीं बोड़ सकते इतना गहरा संकट था मगर अरून जी ने हर चर्ण एक बड़े भाई की भूमिकानी भाकर उंगली पकर कर ये पूरे संकट से मुझे बाद नुकार में बहुत बड़ा यूशा है मैं उसको सारजनिक रूप से स्विकार नहीं करूँगा तो मेरे लिए भी वो उचीत नहीं होगा मैं आगसे सामने चुकार करना चाता हूँ 돼 रूं जी ने जरा भी डरे वगर हमेषा वो पुब्लिक परसेप्षन की चिंदा करते थे वगर मेरे केस में कभी भी पब्लिक पर से उप्षन की चिंता करें वगर क्यूंकि तू सच्चा है तुझे बहार निकलना चाहिए हमेशा मुझे सहारा भी दिया, गाइडन्स भी दिया और जहां जरूर पड़ी वहां उन्होंने खूद भी मीडिया के सामने या कहीं पर भी संसद में, मुखर कर बोलने में कभी पीछे करो नहीं रहे हैं आज अरून जी की प्रतीमा का नावरान होने जा रहा है, मैं मानता हूँ कि केट में योगदान दो तरह के लोगों का होता है एक तो खूद खिलते हैं और देश के लिए अपना फूरा समय और जीवन देते हैं वो तो सबसे बड़े कंट्रीमिटर होते ही है मगर खिलने का जो माहोल बनाते हैं, खिलने की जो व्यास्था करते हैं खिलने के इंफ्रास्ट्रक्टर खड़े करते हैं और खेल को सुचारू रूप से चलाने में जो मदद करते हैं उनका भी योगदान बहुत महतोपूर है यहाँ पर यादम का पतिमा खेल का माहोल बनाने के लिए खेल को लोगप्रिय बनाने के लिए और खेल को सुचा रूप से चलाने के लिए जो लोग योगदान करते हैं और वो और सभी खिलाडियों के लिए हमेशा प्रेना का स्प्रोथ रहेगी मैं बढ़ाई देना चाहूंगा रोहन जेटली को कि अध्यक्स बनते ही उन्होंने इफैसला दिया और आज एपतिमा यहां पुपर लखी है कुछ समय इसकाना हो रहा होगा मैं स्रीन जेतलीजी के परिवार और बिल्ली इस्टिक क्रिकेट एसोसेशन के सभी सदस्यों को मुण पुर्वक साधियुवाद देकर मेरी बाद को समाप्त करता हूं भारत मता की दे